पती पतनी के रिष्टे में जब धोखा प्यार की जगा ले लेता है तो वो धोखा सब को बरबाद कर देता है इस बात से सतर्क रहना बेहत जरूरी है कि जहां विश्वास होता है वहीं विश्वास घाद भी होता है एक महिना पूरे एक महिने और इंतिजार करना होगा अच्छा जी बड़े उताबले हो रहे हां मैं तो दिन गिन रहा हूं कि कब ये एक महिना बीते और मैं तुम्हें अपने घर ले चलो मेरा भी कहा मन लगता है तुम्हारे मिला जानता हूं हाँ ये फॉर्म लीजे माडम इधर पेशन का पुरा नाम पुरा अड्रेस बराबर भरने का और वहां कैश काउंटर पैसे जमा करवा देना यहां राइट साइड आई आज सुपर को भवानी का के आए थी और एकाद देकर अशोक अंकल की शादी का काद है प्रूंट प्रूंट यजिए जटको अपर शेंड़ा को अबादरे की जा माला, विए जगला कि जा आए, जिए जगला कर्मादरी को यजगला जे जगला कंढर रसिर्ण थैजगरे जजगला कारा मैं पड़ जगला करे दो जगला है मुशब? मुशब? पुष्पा, पुष्पा, हाँ, क्या हुआ, डॉक्टर भरक को कॉल करो और उन्हें ओटी नमचार के कीज़ो, हाँ, अभी करते हुआ एक हॉस्पिटल में रिसेप्शनिस्ट की नौकरी कर रही पुष्पा परिशान नजर आ रही थी जबसे उसने अशोक और वनीता की शादी का कार्ड देखा था, कोई बात उसे अंदर ही अंदर खाये जा रही थी यह कोई अपराद बोथ था, या फिर बदला, गिल्ट और चिल्ट मैं भी आओ तो यह संदे को कोई क्लासिस नी है, लेकिन मैं और मेरे फ्रेंड सेटर्ड़े कोई जा रहा है एक दिन बात जाओगे तो क्या भीड़ेगा राधिका, तो अपने दोस्तों को बोल ना, संदे को जाए, वो भी चले जाएगी साथ में पिक्चर देखने मैं भी कर्ति हूँ मेरे क्लासिस तेल नेजिस, तू नहीं कर सकती खिर्ति, चुप-चप खाना खा मादेव तो ला वसंत पगार मिला क्या? वसंत, यह तो खली 5000 है बाकी की 2000? अपने लिए भी कुछ रखो के सब तुझे ही देदू वसंत, मैं इतने दुनों से दुकान से उधर चीज लेके आ रही हूँ तुम हर मैने जो भी कमाते हो, एक तो उसमें से कम देते हो उपर से जो देते हो, उसमें से भी दारों पीने के लिए मांगते रहते हो एसे घर कैसा चलेगा वसंत ए चुप! मैं तो भीर से भटके बढ़ें के कल राज्य से उद गई क्या? किरती, जल्दी करना, मेरे फ्रेंद्स वेट कर रहे हैं बिग नीम भी मिस हो जाएगी अरे, एक सेकंड अब तु ही लेट के रहे, चल जल्दी चल जल्दी बाई आई रादीका, खृती अरे, पिच्चर देखें, सीधे घर वापसाना, इदो दो भटकना मत भाई हाँ, भाई एक काम करते हैं आजरा तुम ही रुख जाते है इसका उडिला है, आई बाबा से क्या बोल देगे? आई बाबा से बोल देगे की ओफिस से ट्रिपे जा रही हो कुछ भी भाई अरे, नहीं, सच्वे हे बटकादीपदी, करता हूँ मैं सच्चाई और अच्छाई की भक्ती दीख जाए मुझे, अगर हो विद्यालय में कोई जादू मौत कभी नहीं हाँ, तब मैं गवर्मेंट सेक्टर में था तो आपके डिपार्टमेंट में किसी को इस बार में पता नहीं चला? नहीं केशव जी अब आप रिटायर हो चुके हैं, इतने बरसों पुरानी बात है अब आप सच बताएंगे तो शायद आपके पेंशन रोग दी जाए मैं जानता हूँ लेकिन मैंने जाली सर्टिफिकेट और जाली मार्कशिट बनाकर ये नोकरी हासिल की थी और वत्तीस बरसों से उसी नोकरी से मैंने कमाया है तो पच्चतावा हो रहा है आपको, आई यू फीलिंग गिल्टी जी तो आपने डिसाइड किया कि आप इस टीवी शो पर आके फिनफेस करेंगे हाँ जी पर अब इतने बरसों बात क्यों क्यों कि मैंने जो किया वो गलत था अब मेरे बच्चे बड़े हो रहे हैं अबने अपने करियर की शुरुआत करने जा रहे हूं और मैंने चाहता कि वो मेरी गलती दोरा है हो सकता है, आपके बच्चे इशू देख रहे हैं मैं जानता हूँ, उन्हें बहुत बुरा लगेगा अब मैं सच कहना चाहता हूँ इस दुनिया से जाते समय मैं मेरे सीने में यह बुज लेकर नहीं जाना चाहता मैं अपले परिवार से परे ओफिस के सात्यों से मापी चाहता हूँ बरसों से मैंने उन्हें थोका दिया है सच को चुपा कर रखा है मैं आप सब का दोशी हूँ प्लीज प्लीज मुझे माफ करती चीज़ प्लीज हमारे शो का मकसद संसनी फैलाना नहीं है ये तो बस एक प्लाटपॉर्म है जहां पर लोग आखे सच कहते हैं अपने दिल का बोज हलका करते है ऐसी बाते जो अंदरी अंदर उन्हें खा रही है अगर आपके भी दिल में ऐसी कोई बात है जो आप सब के साथ शेर करना चाते हैं तो नीचे स्क्रोल हो रहे हैं नंबर पर कॉन्टाक कीजिए नंबर नोट कीजिए अब हमें इजाज़ब दीए अगले हफते एक बार फिर से मुलाकात होगी एक नए पिसोन के साथ एक नए कन फेशन के साथ देखते रहिए बुल के बुल दिल से बुल यहाँ पर पेशन का नाम यहाँ पर आपका नाम, पता, फोन नंबर, सब कुछ बराबर लेखते हैं अगर आपके भी दिल में ऐसी कोई बात है जो आप सब के साथ शेर करना चाहते हैं तो नीचे स्क्रोल हो रहे हैं नंबर पर कॉन्टाक कीजिए नंबर नोट कीजिए 444-576-877 भाईया, मुझे वो वानिता दल्वी की घर जाना है आपका नाम मेडम? जी, शयर्मिना मेडम एक मिनद मेडम ये कोई सर्मिला मेडम आई आपसे मिलने एक मिनट मेडम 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 वो तो चलिए लिए मेडम वो तो चलिए लिए हलो, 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 अजी, पुली, मैं अविनाज जी से बात कर सकती हूँ, जी, हम बोल रहा हूँ, आपको, हलो, पुष्पास दुर्वे, तो बताये में क्या साधे कर सकता हूँ, अपकी, मैंने अपको प्रोग्राम जी, ऑपकी, मुझे भी आपकी प्रोग्राम में आना है, तो कुछ कहना चाहते हैं आप, जी, तो पुष्पास जी, मैं अपके आपके कॉन्दा कर लेता हूँ, तो जी, नमबर मेरे फोन में दिस्पले हो रहा है, ये नमबर आप इका है, राइट? जी, तो इस 444-76-8989, सह जी, मेरा ही नमबर है पुश्वा जी, मैं आपसे जाना चाहूँगा कि आप हमारे शो में आकर क्या कहना चाहती है जी, वो परसनल है तो क्या आप ये परसनल बात मुझसे शेयर कर पाएंगी? अभी? ओके, ओके, नो प्रॉब्म जी, तो अब आपको हमारे टीम कॉंडेक्ट करेगी और वो आपसे पूछेंगे कि आपको हमारे शो में आके क्या बोलना है और उस बेसिस पर हम ये तरह करेंगे कि हमें आपको पने शो में लाना है या नहीं ठीक है? जी, टैंक्स एक्टाइब तू ने कहा था वेट करने को इतना ही कंटल आजा था वेट करने को तो चले जाती तुस्से ना कभी कुछ टाइम पर नहीं होता है बुश्पा ने टेलेविजिन शो पर अपने दिल की बात बताने का फैसला कर लिया था कुछ ऐसा जो वो अपने अंदर छुपाए बैठी थी या था ये रास? उसके सच बताने से किसकी जिन्दगी पर असर पढ़ने वाला था और कैसे? सेक्योर्टी गार्ड ने पहले भी देखा था उसे कह रहा था एक बर पहले भी मिलने आई थी पर अचानक लोट गी शर्मीला तुमारे अभी वाले ओफिस से या कही तुमारे पराने ओफिस से तो नहीं है यह किसी शर्मीला कुछ जानती ही नहीं तो फिर इतना टेंशन मतलो हो सकते कुछ बेचने आई होगी फिर अचानक क्यों लौट जाएगी ऐसे और और स्पेशली मुझसे क्यों मिलने आई क्या काम था तुम वनीता से मिलने गई थी क्यों तो मैं लगता है मुझे उससे मिलने जाना चाहिए था अगर तुम उससे मिलकर उसे कुछ बताने की कोशिश कर रही हो तो रुख जाओ जो बीद कया सो बीद कया अभी आगे की लाइफ बरबाद मत करो कर दोटूमाल लुटन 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 कर दो जो जो आप कि दर एक तू पुश्वा दोपर के टैंप पे किधर है तू मैं इधर बाजर में आया हूं कियो आप कितर है तू मैं इधर पर जाब ही नहीं है मेरे पास अब यह आती है पंदा मिनट प्र आजाओंगी जल्दी कर वसंथ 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 उटो अंदर चुरू 15 मिनिट बोली थी ना तू आधा गंटा हो गया आधी तू आपका फोन आया तो मैं भाग भाग के आई रही थी मगर रास्ते में किर्थी और राधिका की टीचर मिल गई उन्होंने पकड़ लिया बच्चों की प्रोग्रिस रिपोट के बारे में बात करनी थी इसलिए देर होगी राधिका किर्थी तो स्कूल में है ना उनकी टीचर बाजार में कहां गूम रहे हैं हां तो स्कूल में है ना क्या हुआ वसंद कहरा गया है उसके पचा अभी नहीं बाहर बैठा हुआ है इससे पहरे तो कभी दो पहर में गड़ नहीं है लेकिन आहां जा गया और तारू भी करा आया है सो रहा है वो क्या करूं मैं मैंने बोला कि मैं बाजार में है एक मिन्ट को कि पकड़ो पकड़ो तुम चप चप नीचे जाओ और वापस यड़ीजी उपर आजाओ जाओ हाँ आजाओ हाँ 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 कर दो हाई पुश्पा मैं म्रिदुला बोल रही हूँ तुमने मुझे शायद टीवी पर देखा होगा मैं खुलके बोल दिल से बोल शो की एंकर बोल रही हूँ जीप जी मैंने आपको देखा है तो क्या हम अभी बात कर सकते हैं जीप वैसे भी मेरा लंच टाइम है ठीक है पुश्पा तुम्हें जानना चाहती हूँ कि इस शो पर आके तुम क्या बताना चाहती हूँ हमारे लिए जानना बहुत जरूरी है कि तुम जो कुछ भी कनफेस करोगी उसमें कोई क्रिमिनल इंटेंशन नहीं होना चाहिए क्योंकि ये शो उस बारे में नहीं है तुम समझ रही हो ना जीप वो मैं मैं अपने अफेर के बारे में बताना चाहती हूँ अच्छा तब शुरू हुआ था तुम्हारा ये अफेर और कैसे है ? तीन साल पहले शुरू होु kidnapped जीप, मैरी दू बेटियां भी है तो तुम्हारे पती को इस बारे में नहीं पता है । नहीं पैसे भी और इस दुनिया में नहीं है क्या ये अफेर्ट अब शुरू हुआ था जब वो जिन्दा थे? जी, और उनके जाने के एक साल बात तक चला और जब तक वो जिन्दा थे उन्हें इस बारे में कुछ नहीं पता था नहीं तो फिर तुम अब इस शो पर आके ये सब क्यों बताना चाहती हो? जी, वो क्योंके देखो कुछपा, अगर तुम किसी से बदला लेना चाहती हो तो ये शो उस बारे में नहीं है नहीं, नहीं मुरत अला जी पक्का? पक्का ठीक है, फिर मैं ये कर सकती हूँ मैं अविनाश से कहकर तुम्हारा एपिसोड रेकॉर्ड करने का डेट फिक्स करवाती हूँ हम टलिकास के एक हफ़ते पहले रेकॉर्ड करते हैं तो अविनाश तुम्हें फोल करेगा थैंक यू तु क्या कहना चाहती है बिटी? बाबा, कुछ ऐसा है जो मुझे बहुत पहले ही सबको बता देना चाहिए था कोई ऐसी बात तो नहीं है न? जिससे सबको तकलीफ हो वसंद ने कुछ किया तो नहीं था तेरे साथ नहीं बाबा वसंद ने तो कुछ नहीं किया उसने तो बस दारू पीबी कर अपनी और साथ में मेरी भी जिंदगी बरबाद की तो ये बाद तो सबको बताना चाहती है बाबा में जो कुछ भी बताऊंगे उससे सबको बहुत दुख पहुचेगा पर अब मैं सबको सबकुछ बता देना चाहती क्या कहना चाहती है वो मुझे नहीं पता तीन साल हो गए मेरे बेटे को बुझरे हुए अब कौन से गड़े मुर्दे उखाड़ना चाहती है वो उश्पा ऐसा क्या है जो टीवी पे सब के सामने बताना चाहती है तो कुछ है बाबा जो बहुत दिनों से दिल में चूब रहा है तो तो हमें बताना बेटा हम तेरे आई बाबा है हम समझेंगे अपने ही समझेंगे क्यो बेटा ऐसे क्या गलत किए है तुने कुछ किया है बाबा जिसे ऐसे छुपाकर गुटगुटकर और नहीं रह सकती मैं उच्वाइ उच्वाइ मैं उच्वाइ पता नहीं यह क्या कर रही है अपनी बेडियों के बारे में भी सोचा या नहीं पता informação क्या हॉ मॉल्क क्या वठ कैने आपको अटा में मुझे मुझे अपने अफ़ेर के बारे में बताने अफ़ेर? ये क्या बूल रही हो तुमाई? हाँ ये सब हमारे पैदा होने के पहले हुआ या बात में? तम दोनों के पैदा होने के बात बाबा जिन्दा थे तब हाँ अर उनके गुजर जाने के बात तक चला तो अब क्यों बता रही है आप सब को आई? आज तक हमें कुछ नहीं बता था और नहीं किसी और को अब कोई क्यों जाना चाहेगा इस सब के बारे में? आई तो टीवी पर जाके सब के सामने ये सब बोलना चाती है तो जूट बोल रही है आई? नहीं बेटा कुछ और भी है जो तू हम से छुपा रही है आई मुझे पता है कुछ और भी है किसके सा थर्फेर सा तुम्हारा है? हम चानते हैं उसे राधिका तू मेरे साथ चोपे चलेगी बिटा देख मुझे मुझे वहाँ तेरी तेरी जरूद पड़ेगी बिटा राधिका राधिका तू नहीं ऐसा क्यों कहा हूँ कि आए कुछ छुपा रही है पता नहीं मुझे बस ऐसा ही लगा कुछ समझ में नहीं आ रहे कहीं हम से जुड़ी कोई बात तो नहीं वसंद अभी तो तुम काम पर गए थे वापस आगे उड़ी कोई दिल्चस्पी नहीं हो काम है फिर हमारा घर कैसे चलेगा तू कमारी है ना वसंद हमारी दो दो बेटिया है तुमको मालूम है मैं हॉस्पिटल में पार्ट ताइम नोकरी करती हूं कभी तो उनके बारे में सोच लिया करो मालूम है दो बेटिया है वागा मत है एला है ओने भी नहीं देती है तो बेटिया है अगरना है मुल्यों कहां बहुत है वसंद मैं हॉस्पिटल जा रही हूं धान रखना घर का वसंद वसंद म pag upon वसंद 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 यहां पुरण लागता एंटेक वा था खुड़्या अटाइक वा था। काडिया करेस्ट इसक्रीज पिछिए झाल झाल कर दो कर दो पुश्पा जो कर रही थी क्या उसकी वज़ा कोई गिल्ट याने कोई अपराद बोथ था या फिर वो बेवफाई का बदला ले रही थी क्या पुश्पा अशोक के साथ हिसाब बरावर करना चाहती थी या फिर कुछ और भी था इस कहानी में फिलाल पुश्पा अपनी जिंदगी के एक छुपे हुए सच को पूरी दुनिया के सामने बताने के फैसले पर अडिक थी और आखिर वो दिन आ गया आई अब भी सोच लो मैंने सोच लिया है बटा अशोब अशोब यह तुम्हारी नेबर इतने अजीब से क्यों देखती है तुम्हें बता नहीं यह तुम्हें यह तुम्हें यह तुम्हें यह तुम्हें यह तुम्हें वह सिप प्लीज। नश्ट बीचामटबी निश्ट रोल काम्रा परीसा आश्ट आज हमारे साथ है पुष्पा सुरवे और उनकी बीटी राधी का सुरवे पुष्पा हमारे साथ अपने बीते हुए कल के बारे में कुछ बताना चाहती है कुछ ऐसी बाते जो इससे पहले उन्होंने किसी के साथ शेह नहीं की लेकिन आज पहली बार इस शो में वो ये बात बताएगी पुष्पा आपका इस शो में स्वागत है बताईए क्या कनफेस करना चाहती है आप वो मैं अपने अफेर के बारे में बताना चाहती हूँ एक ऐसे आदमी के साथ जो जो हमारी बेडिंग में रहता है पुष्पा अगर आपको लगता है कि आपके सच बोलने से उस आदमी के जिंदगी पे कुछ बुरा असर बच सकता है तो आपको उनका नाम लेने की कुई ज़रूरत नहीं उसका नाम अशोक भंडारे है आई आज सुपर को भवानिका क्या है थी और एक कार्ड देगर पर अशोक अंकल की शादी का कार्ड है तो फिर आपने अब इस बारे में बात करने का फैसला क्यों किया मेरा अफैर अशोक के साथ तब से था जब मेरे पती जिन्दा थे, मेरे पती शराबी थे उनकी उसलत की वज़े से हम सब की जिन्दिगीयां बरबाद हो रही थी मुझे अपनी दोनु बेटियों को पालना था और उनका बाप नौकरी छोड़कर घर बैठ गया था दिन भर बस दारू पी था और मैंने अपना घर चलाने के लिए पार्ट टाइम नौकरी कर लिए और तब ये आदमी मतलब आपका पडोसी आपके जिन्दिगी में आया वो तो बहुत पहले मेरी जिन्दिगी में आ चुका था सब कुछ देखता था कि मैं कैसे सब कुछ अकिले जिर रही है उसे मुझे हम दर्दी थी और मुझे वह अच्छा लगने लगा हम एक उसरे के बहुत करीब आ गए थे उसने कहा कि वो मुझे शादी करना चाहता है अशू कैसे कैसे छोड़ दो मैं उसे तू उसके साथ जी कैसे सकती है पती है मेरा वो एक पियोड़ा जो रोज मारता है तुमें ऐसा होता है क्या पती अशू, वो मेरे दो बच्चों का बाप भी है बाप? क्या किया आज तक उस बापने अपने दो बच्चों के लिए छोड़ दे उसको अपने लिए ये बेटियों के लिए लोग क्या कहेंगे सोचा है ये लोग आते हैं तेरे आशू पोचने अशू आता है कोई आता है कोई मदद करने अशूक अशूक जब कोई औरत अपने पती के साथ रहते हुए ये सब सहती है न तो लोगों को उस पे दया आती उसके लिए दुख महसूस करते हैं लेकिन वही औरत अगर अपने पती को किसी और के लिए छोड़ दे तो यही समाज उसे गाली देता है तू सोच पुष्पा तूस पेवडे के साची न चाहती है या मेरे साथ सोच ले एक बार उससे छूप जाएगी तो हम अपनी सिंदगी शुरू कर सकते हैं जानती हो अशूक पर ये सब इतना आसान नहीं है मेरे दो-दो बच्चे हैं राधिका, किर्ती, मेरे आई-बाबा है और फिर तुम्हारे गरबार कैसे समझाएंगे उन सब को क्या कहेंगे उलो कौन क्या काएगा मुझे फर्क नहीं पढ़ता पुष्पा मैं जा सोच लेता हूँ वही करता हूँ अपनी मर्जी से जीता हूँ अपनी लाइफ के डिसीजिजन्स मैं खुद लेता हूँ और आपने अपने पती को नहीं छोड़ा हिमत ही नहीं थी लेकिन आपने तो कहा था कि आपके पती तीन साल पहले ही गुजर गये थे जीव तो फिर आपको और अशोग को मिलने से कौन रोख सकता था अशोग वो पुष्पा आई बाबा है गर पे पर मुझे कुछ जरूरी बात कर नहीं है तो पहर में मिलते हैं मेरा वो द्यूटी का टाइं होता है अचा ठीक है लंच टाइम में मिलते हैं तुमारे हॉस्पिटल के पास फ़ले रेस्टरॉंट में अचा पर मुझे अचा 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 आज दू मुझे आवाइट क्यों कर रहा पुश्पाब, जो हुआ सो हुआ, अभी वापस सिफ वो जिन्दिकी शुरू नहीं कर सकते है, बहुत कुछ बदल गया है, क्या बदल गया है? पुश्पाद, तुम्हारी तु पेटिया है, उनके बारे में सोचो, तुम बात को खमाओ मत, बसंद को गुजरे पुरे दो साल हो चुके, और तब से तुम शादी के बात को टाल रहे हैं, अब हम शादी क्यों नहीं कर सकते हैं, अशोप मुझे सही सही बता, तुम्हारे नके कर दिया हैं, वो शादी कर रहा था, आई, आज अशोप अंकल है न, मुझे उनकी फ्यांसे से मिलाया, वनीता, बहुत अच्छी है वो, अशोप तुमने मुझे से कहा था, कि तुम मुझे से शादी करना चाहते हो, पुशप समझने की कोशिश करो, मेरे आई बाबा नहीं मानेंगे, पहले तो तुम बहुत सीना ठोक कर कहते थे, कि तुम अपनी जिन्दगी अपने हिसाफ से चीते हो, मैं वही करता हूँ, जो म था, वो सब खत्म हो गया है, प्लीज, अपनी जिन्दगी तुम अपने हिसाफ से जी, और मुझे मेरी जिन्दगी जीने दो, जो से बदला लेना चाहती हो, ना कि अपनी दिल का बोजह हलका करना चाहती हो, बहां सरफ अचोक से बदला लेनी की नहीं है, मैंने जुर्म किया है, मैं गुनेगार हूँ, अपने बच्चों की अपने अपने पती की, पुष्पा, हम कब तक ऐसे मिलते रहेंगे? कभी नगभी तुम्हारा पती हमें देख लेगा फिरना बाद तुम्हारे हाथ में रहेगी ना मेरे हाथ में तुम्हें क्या करूं, तुम्हें बता अशोग, यह सब इतना आसान नहीं है तुम्हें कब तक इंतिजार करोगी? उसके मरने तक? अशोग! वैसे भी वो मरी रहा है पीपी के, कौन सा जी रहा है? पुष्पा, क्या तुम्हें सच में लगता है तुम उसके साथ जी सकती हो? हाँ, मेरे बती को अटैक नहीं आया था बलकि उसे, उसे हम दोनों ने मिल, मिलकर मारा था वसंत, अभी तो तुम काम पर गए थे वापस आगे? मुझे कोई दिल्चस्पी नहीं हो काम है फिर हमारा घर कैसे चलेगा? तु कमारी है ना? वसंत हमारी दो-दो बेटी है मालूम है, दो बेटी है पगा मत! है एला तोने भी नहीं देती एकरना है मुझे काम हो अशोक, वो बहुत जादा नाशे में तू बिना आवास के दर्वास कोल में आता हूँ पड़िया नाशे में पड़िया विए भी नहीं लिए नाशे में तेक्षन रिस्पंदिंग कर रहा है क्या हो आई पता नहीं बिटा हमेशा की तरह आज भी तेरे बाबा ने बहुत पी रखी थी मुझे डर था कि सब को पता चल जाएगा लेकिन आई किसी को कुछ पता नहीं जाएगा डॉक्टर नहीं कहा कि किसी को कुछ पताना चले अवीनाश आएगा आई पुलिस को कुछ देना चाहिए यह यह रहाए, आपको दो इमिजए लिए तो यह बोलना चाहती थी टीवी पे, सब के सामने वो शर्मीला ही पुश्पा थी ना मुझे तुम्हारे बारे में बताने आ रही थी शायद वही थी तुमने मुझे बताया क्यों नहीं अशुक पुश्पा ने शूटिंग स्टूडियो में अपना जुर्म कुबूल कर लिया फिर पुलिस को अपना बयान भी दिया पुलिस इस केस की जाँच कर रही है अशुक और पुश्पा इस वक्त नयाएख रासत में अपराद बोध या बदला ये वाकई बेवफाई का बदला ही था जिसने अपराद बोध को जनम दिया था पुश्पा ने ये माना कि अशुक के धोके नहीं उसे इस जुर्म को कुबूल करने पर मजबूर किया उसने कभी सोचा भी नहीं था कि इतना सब कुछ हो जाने के बाद अशुक पलट जाएगा और किसी और से शादी कर लेगा सबसे बड़ा सच ये है कि जुर्म कभी छुपा नहीं रह सकता क्राइम नेवर पेस शायद कुछ लोग ये कहेंगे कि अगर अशुक और पुश्पा एक दूसरे के साथ रहते शादी कर लेते तो ये अपराद कभी सामने नहीं आता लेकिन ऐसा नहीं हुआ जुर्म की नीव पर अगर आप कोई अमारत बनाएंगे तो यकीन मानिये वो जादा दिन तक नहीं टिक पाएगी और प्रेम के रिष्टे की तो बिलकुल नहीं अक्सर कानून ऐसे अपराधियों तक पहुँच ही जाता है और कई बार अपने अपराध के बोज तले दबे ये लोग इस बोज को अपने सीने पर ढोते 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 ठक जाते हैं ये कोई बहुत मुश्किल सच नहीं है जो की समझ में आये और नहीं इसके अंदर भाग्य और किसमत का कोई योगदान है बात बहुत सिंपल सी है, क्राइम नेवर पेज, जुर्म कभी फाइदे मन नहीं हो सकता आप कब तक किसी को अंधेरे में रख सकते हैं किसी की जान लेकर आप कैसे अपनी जिन्दगी संवार सकते हैं और किसी को चूट पहुँचाकर आप कब तक सुकून से जी सकते हैं कर बुरा तो हो बुरा ये सिर्फ कहावत ही नहीं बलकि आपके और हमारे जीवन का एक बहुत बड़ा सच है जब हम अपने अंदर की सच्चाई को दबा कर किसी और को चूट पहुँचाते हैं उसके साथ विश्वास के बदले विश्वास घात करते हैं तो नुकसान आपको भी होता ही है वो सब जो ये कहते हैं कि हमने जुर्म करने का तरीका देखा ये देखा कि हम कैसे बच सकते हैं तो हम उनसे ये कहना चाहते हैं कि वो इसके अंत पर भी गौर करें कोई नहीं बचता, कोई बच भी नहीं सकता आपसे फिर मुलाकात होगी Crime Patrol सतर्क में एक और नए केस के साथ तब तक अपना खयाल रखें, सुरक्षित रहें और याद रखें जुर्म की दौड सिर्फ सलाखों के पीछे खत्म होती है सतर्क रहें, जै कर दो दो बाद होगी